अगर आप भी cryptocurrency स्पेस में एंटर कर रहे हैं तो आपके लिए metamask को समझना बहुत ज़रूरी है। metamask एक Decentralized wallet है जहां पे आपके वॉलेट पे सिर्फ आपका कंट्रोल है, यानी कि अगर आपकी प्राइवेट की आपके पास है तो आपके सिवा उस वॉलेट को कोई भी एक्सेस नहीं कर सकता है। इसी के साथ साथ आप अपने metamask के ऊपर काफ़ी टाइप की cryptocurrency या tokens को स्टोर कर सकते हैं, चाहे वो डिफरेंट ब्लॉकचेन से हो, पॉलीगन, binance, इथीरियम, किसी भी ब्लॉकचेन से हो, आप सभी tokens जो है अपने metamask के ऊपर स्टोर कर सकते हैं एंड ये एकदम फ्री वॉलेट है। इवन दो आप metamask के थ्रू काफ़ी डैप्स यानी कि decentralise application and decentralise exchanges को भी एक्सेस कर सकते हैं। एंड इसी के साथ साथ आप metamask के थ्रू NFTs को भी बाय कर सकते हैं जो कि अभी काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड के अंदर चल रही है। तो इस वीडियो के अंदर हम आपको Step-by-Step guide देने वाले हैं कि कैसे आप metamask का वॉलेट सेटअप कर सकते हैं एंड इसको यूज़ कर सकते हैं डिफरेंट ब्लॉकचेन्स के अंदर, डिफरेंट डैप्स के अंदर। आपके लिए वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाली है। So without wasting any more time, let's begin. सबसे पहले आपको metamask की वेबसाइट के ऊपर चले जाना है। आप इसे गूगल से भी एक्सेस कर सकते हैं। metamask लिखेंगे तो फर्स्ट नंबर पे वेबसाइट आ जाएगी, इसके ऊपर आप क्लिक कर सकते हैं। बट मेक श्योर यूआरएल एक बार चेक कर लें, metamask डॉट आई ओ के नाम से हो। तो कुछ इस तरह से हमारे सामने इंटरफेस होगा। जैसे डाउनलोड के ऊपर क्लिक करेंगे तीन ऑप्शंस आएंगे, क्रोम, आईओएस, एंड्रॉयड। अभी के लिए हम क्रोम के ऊपर इंस्टॉल करेंगे, इंस्टॉल metamask फॉर क्रोम। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करोगे कुछ इस तरह से पेज ओपन होगा और आप अपने क्रोम के ऊपर metamask का एक्सटेंशन जो है इंस्टॉल कर सकते हैं। तो यहाँ पे metamask का एक्सटेंशन मेरे क्रोम के ऊपर ऐड हो गया और आप देख सकते हैं वेलकम टू metamask. यहाँ पे हम गेट स्टार्टेड के ऊपर क्लिक करते हैं तो दो ऑप्शंस आएंगे यहाँ पे आपके पास। फर्स्ट, अगर आपके पास ऑलरेडी प्राइवेट की है, आपने ऑलरेडी वॉलेट बनाया हुआ है कोई, तो आप यहाँ पे अपने उस वॉलेट को इंपोर्ट कर सकते हैं प्राइवेट की डाल के। बट अभी के लिए हम यहाँ पे नया वॉलेट क्रिएट करेंगे एंड यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शंस आएगी, इसको हम I agree के ऊपर क्लिक कर देते हैं और यहाँ पे पासवर्ड फिल कर देते हैं। सो यहाँ पे हमने पासवर्ड फिल कर दिया है। I have read and agree to term and condition पे क्लिक करके क्रिएट पे क्लिक कर देते हैं। जैसे क्रिएट के ऊपर क्लिक किया, हमारे सामने कुछ इस तरह से पेज ओपन होगा जहां पे आपको कुछ इंस्ट्रक्शंस मिलेगी कैसे आप अपने वॉलेट को सिक्योर कर सकते हैं, क्या होती है रिकवरी की, आपको कैसे उसको सेव करनी है और क्या आपको किसी के साथ शेयर करनी चाहिए। तो नहीं, आपको अपनी रिकवरी की किसी के साथ भी शेयर नहीं करनी चाहिए। नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये आपके सामने जो दिख रहा है ये हमारी प्राइवेट की है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगर आप इसको खो देते हैं तो इसके बिना आप अपने वॉलेट को एक्सेस नहीं कर पाएंगे और आपको ये जो की है किसी के साथ भी शेयर नहीं करनी है। समझ लीजिए जैसे आपके घर की की होती है उसके थ्रू कोई भी आपके घर में एंटर कर सकता है, वैसे ही इस प्राइवेट की के थ्रू कोई भी आपके वॉलेट को एक्सेस कर सकता है। तो मेक श्योर इसको आप केयरफुल तरीके से सेव करें। कुछ इस तरह से वर्ड्स आएंगे, इसको आप पेपर के ऊपर पेन डाउन करके रख सकते हैं, क्योंकि अगर आप इसको ऑनलाइन सेव करेंगे तो हो सकता है आपका मोबाइल हैक हो जाए, हो सकता है आपकी ईमेल हैक हो जाए, तो आपको बहुत ही केयरफुल इसको रखना है। तो हम यहाँ पे कॉपी कर लेते हैं एंड नोटपैड के ऊपर इसको सेव करेंगे।
सो नोटपैड के ऊपर हमने इस की को सेव कर लिया अभी के लिए और नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। अब ये जो की हमने सेव की थी, जो ये वर्ड सेव किए थे, हमें यहाँ पे पुट करना है। यहाँ पे हमने सभी जो रिकवरी की थी वो अलाइन कर दी है। अभी हम इसको कंफर्म करेंगे। कंफर्म करने के बाद कंग्रेचुलेशन का मैसेज आता है और यहाँ पे कुछ टिप्स एंड सेफ्टी की टिप्स मिलेगी जिसको हम ऑल डन कर देते हैं। तो जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करोगे कुछ इस तरह से आपके सामने पेज होगा जहाँ पे आपको व्हाट्स न्यू यानी कि क्या न्यू ऐड हुआ है metamask के अंदर, आपका metamask का वॉलेट क्रिएट हो चुका है। कुछ इस तरह से दिखेगा। अब मैं आपको Step-by-Step सभी चीज़ें एक्सप्लेन करने वाला हूँ कि कैसे आप इसको प्रॉपर तरीके से यूज़ कर सकते हैं। तो मेक श्योर इस वीडियो को आप एंड तक पूरा देखिएगा एंड बहुत ही केयरफुल तरीके से वॉच कीजिएगा। तो यहाँ पे हमें कुछ ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। सबसे पहले यहाँ पे हम चेक करते हैं, यहाँ पे हमें अकाउंट मिलेगा। यहाँ पे और भी अकाउंट्स हम ऐड कर सकते हैं। क्रिएट अकाउंट के ऊपर आप क्लिक करके वापस एक और अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। इसका नेम भी चेंज कर सकते हैं आप। अगर आप नेम चेंज करना चाहो तो हम यहाँ पे MOC इसका नेम रख देते हैं, मिनिस्ट्री ऑफ crypto. तो हमारा एक और वॉलेट भी यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। तो दो वॉलेट हमारे बन चुके हैं। अब यहाँ पे आप इंपोर्ट करना चाहो तो इंपोर्ट कर सकते हैं। अगर आपके पास पहले कोई वॉलेट है, आपके पास अगर ट्रस्ट वॉलेट है, ट्रस्ट वॉलेट पे आपने अकाउंट बनाया हो तो उसकी प्राइवेट की भी आप metamask के अंदर लॉगिन कर सकते हैं। कनेक्ट हार्डवेयर वॉलेट, अगर आप हार्डवेयर वॉलेट से कनेक्ट करना चाहते हैं लेजर ट्रेजर, तो आप उससे भी कनेक्ट कर सकते हैं। उसके सिवा आपके पास कुछ और ऑप्शंस आएंगे सेटिंग्स वगैरह के, जिसके अंदर जाके आप करेंसी वगैरह चेंज कर सकते हैं। आपका जो बैलेंस है वो इथीरियम में दिखाए या फिर लाइक यूएसडीटी में दिखाए, वो सब चीज़ें आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट्स में जाएंगे तो यहाँ पे आप कॉन्टैक्ट्स ऐड कर सकते हैं कि अगर आपके फ्रिक्वेंटली कुछ एड्रेसेस को आप यूज़ करते हैं तो यहाँ पे आप यूज़र नेम देख सकते हैं। जैसे कि मैं लक्की यूज़र नेम यहाँ पे दे देता हूँ और यहाँ पे आप कोई भी वॉलेट एड्रेस जो है वो ऐड करके यहाँ पे सेव के ऊपर क्लिक कर देते हैं। अभी वॉलेट एड्रेस रॉन्ग दिखा रहा है तो हम इसे कैंसिल ही करते हैं एंड then other features के बारे में बात करते हैं। यहाँ पे ये सब हमारा कवर हो चुका है, क्या क्या चीज़ें आपको समझ में आ चुकी है। लॉक के ऊपर क्लिक करेंगे तो फिर आपसे वापस पासवर्ड मांगेगा जो हमने सबसे पहले सेट किया था। एंड अब यहाँ पे हम थ्री डॉट्स के ऊपर क्लिक करेंगे तो हमें और भी फीचर्स देखने को मिलेंगे। ये कुछ एडवांस फीचर है जिसके बारे में बाद में बात करते हैं। उससे पहले यहाँ पे देखें तो जीरो इथीरियम दिखा रहा है, यहाँ पे हमारा बैलेंस दिखाएगा कि कितना बैलेंस चल रहा है। अभी हमने नया वॉलेट क्रिएट किया है तो it means हमारा जीरो बैलेंस यहाँ पे चल रहा है। ऊपर की बात करें तो आपको नेम दिख रहा होगा फर्स्ट नंबर पे कि MOC, जो कि हमारे वॉलेट का नेम है, ये आप कुछ भी रीनेम कर सकते हैं। नीचे आपको एक एड्रेस दिख रहा होगा, इस एड्रेस को आप कॉपी कर सकते हैं। ये आपका पब्लिक एड्रेस होता है, यानी कि अगर आप किसी भी एक्सचेंज से, सपोज binance से, वजीरेक्स से, कॉइन डीसीएक्स से, किसी भी एक्सचेंज से अगर आप ट्रांसफर करना चाहते हैं metamask पे, तो आप इस वॉलेट एड्रेस के ऊपर ट्रांसफर कर सकते हैं। दो कीज होती है, प्राइवेट की एंड पब्लिक की। पब्लिक की आपको लोगों के साथ शेयर करनी होती है एंड प्राइवेट की आपको अपने पास रखनी होती है। तो इसके ऊपर आप भेज सकते हैं। अगर आप इसके ऊपर कुछ भी अमाउंट ट्रांसफर करते हैं तो आपके इस वॉलेट के ऊपर यहाँ पे शो होगा।
अब यहाँ पे हमारे पास तीन ऑप्शंस मिलते हैं, बाय, सेंड, स्वैप। अगर आप बाय के ऊपर क्लिक करते हैं तो आप बाय कर सकते हैं, जो कि मैं आपको रिकमेंड नहीं करूंगा क्योंकि यहाँ पे ऑप्शंस जो है वो इतने ज़्यादा अच्छे नहीं है। इससे अच्छा आप किसी एक्सचेंज से बाय करके यहाँ पे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अगर आपके पास यहाँ पे टोकन है, सपोज कीजिए आपके पास इथीरियम पड़ा है या फिर और टोकन पड़े हैं, दूसरे टोकन्स भी आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। आपको कैसे करना है, यहाँ पे इंपोर्ट टोकन के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पे आप कोई भी कस्टम टोकन ऐड कर सकते हैं जिसका डेटा आप फिल कर सकते हैं, या फिर यहाँ पे आप सर्च कर सकते हैं, कोई भी टोकन आप सर्च करना चाहें तो आपको यहाँ पे मिल जाएगा। और यहाँ पे आप कस्टम टोकन भी ऐड कर सकते हैं। इससे अच्छा ऑप्शन आपके पास एक और भी है कि आप CoinMarketCap के ऊपर जाके सीधा कोई भी टोकन यहाँ पे इंटीग्रेट कर सकते हैं। सपोज शिबा इनु को मैं इंटीग्रेट करना चाहता हूँ तो metamask के ऊपर क्लिक करूँगा। जैसे मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा ये सीधा वहाँ पे मेरे वॉलेट के अंदर ऐड कर देगा। ऐड टोकन के ऊपर जैसे क्लिक करूंगा तो अब ये यहाँ पे मेरे वॉलेट के ऊपर शो होगा। आप देख सकते हैं इथीरियम के साथ शिबा इनु भी आ चुका है। ऐसे आप जितने भी tokens ऐड करना चाहें यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। अब ये इथीरियम की ब्लॉकचेन से कनेक्टेड है तो आप सिर्फ यहाँ पे ERC20 tokens ही ऐड कर सकेंगे। यहाँ पे आपके सभी tokens आ जाएंगे जो जो आपको दिखाएगा। तो यहाँ पे सेंड पे क्लिक करने पे आप किसी भी वॉलेट एड्रेस पे यहाँ पे सेंड कर सकते हैं। सपोज मैंने यहाँ पे वॉलेट एड्रेस कॉपी कर दिया है, हमारे ही वॉलेट एड्रेस जो भी हमने क्रिएट किया था। और यहाँ पे आप टोकन सिलेक्ट कर सकते हैं, जो भी tokens हो आपके पास, एंड यहाँ से आप अमाउंट सिलेक्ट कर सकते हैं। अभी हमारे पास फंड्स नहीं है इस वॉलेट के अंदर, जैसे कि हमने अभी वॉलेट क्रिएट किया है। तो मैं यहाँ पे अपना एक पुराना वॉलेट इंपोर्ट कर लेता हूँ ताकि मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर पाऊँ कि कैसे आप फर्दर स्टेप्स पूरे कर सकते हैं। सो रेफरेंस के लिए हमने यहाँ पे एक पुराना अकाउंट इंपोर्ट कर लिया है ताकि आपको अच्छे से चीज़ें समझ में आए। यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा इथीरियम का बैलेंस दिखा रहा है 0.2 इथीरियम 590 डॉलर, और यहाँ पे मेरे पास 6000 USDT भी रखा हुआ है ERC20 chain का। एंड अब मैं चाहूँ तो इसे सेंड कर सकता हूँ किसी को भी। सपोज मैं अपने एड्रेस पे ही इसको सेंड करता हूँ तो यहाँ पे हम अब पुट कर सकते हैं कि हम क्या ट्रांसफ़र करना चाहते हैं। सपोज मैं USDT transfer करना चाहता हूँ और यहाँ पे मैं अमाउंट फिल कर देता हूँ कि मैं 100 या 200 USDT जो है यहाँ पे ट्रांसफ़र करना चाहता हूँ। नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करूँगा तो हमें कुछ इस तरह से इंटरफेस आएगा जहाँ पे आपको गैस फी बताएगा कि आपकी कितनी गैस फी लगने वाली है। जैसे कि आप देख सकते हैं बारह डॉलर की फीस अभी मेरी यहाँ पे लग रही है और अगर मैं कंफर्म करता हूँ तो मेरी ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल हो जाएगी। आप इसे कम ज़्यादा भी कर सकते हैं ट्रांजैक्शन फीस को, कि अगर आप चाहते हैं आपकी ट्रांजैक्शन फास्ट जाए तो आप इसे हाई कर सकते हैं। आप चाहते हैं मुझे फ़र्क नहीं पड़ता टाइम से बट मेरी फ़ीस कम लगे तो आप यहाँ पे लो पे भी क्लिक कर सकते हैं। बट अभी मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ, मैं इस ट्रांजैक्शन को नहीं कंप्लीट करूँगा क्योंकि मेरा ही एड्रेस है। अगर मैं ट्रांजैक्शन कंप्लीट करता हूँ तो फालतू के टेन डॉलर यहाँ पे लग जाएंगे, तो रिजेक्ट कर देते हैं हम इसे। उसके बाद हमारे पास ऑप्शन है स्वैप का, जहां से हम डायरेक्टली किसी भी टोकन को बाय कर सकते हैं इथीरियम के थ्रू। सोचो अगर मैं इथीरियम से लूना टोकन बाय करना चाहता हूं, अब मेरे अकाउंट के अंदर इथीरियम जो रखा हुआ है, मैं इथीरियम के थ्रू डायरेक्टली 0.1 इथीरियम का जो है यहाँ पे बाय कर सकता हूँ और यहाँ पे रिव्यू स्वैप के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। लेकिन अभी के टाइम में मैं स्वैप नहीं करना चाहता हूं तो मैं इसे भी कैंसिल कर दूंगा। तो यहाँ की हमारी सभी एक्टिविटीज़ कंप्लीट हो चुकी है। एक्टिविटी का जो फील्ड है यहाँ पे आपको सभी tokens दिखाएगा।
एंड यहाँ पे जो एक्टिविटी है इसके अंदर आपके सभी ट्रांजैक्शंस दिखाएगा कि आपने पास में क्या-क्या ट्रांजैक्शंस की है ये वॉलेट क्रिएट करने के बाद। एंड अब इसके बाद यहाँ पे थ्री डॉट्स पे क्लिक करते हैं तो हमें कुछ और फंक्शंस देखने को मिलेंगे। View account on Etherscan. Etherscan आपको पता होगा एक एक्सप्लोरर है जहाँ पे आप चेक कर सकते हो, ट्रैक कर सकते हो डेटा। यहाँ पे आप देख सकते हैं टोटल tokens दिखा रहे हैं कि मेरे पास टोटल tokens कितने हैं। यूएसडीटी मेरे पास रखे हुए हैं सिक्स थाउजेंड के एंड इथीरियम की वैल्यू जो मेरे पास है वो है फाइव नाइन्टी डॉलर की। इसके ऊपर मेरी पास्ट ट्रांजैक्शंस दिखाएगा कि पास में मैंने क्या-क्या ट्रांजैक्शंस यहाँ पे की हुई है। ये आप देख सकते हैं एक सौ तेरह दिन पहले मैंने इस वॉलेट को यूज़ किया था, इसके अंदर कोई ट्रांजैक्शन की थी। तो आप सब कुछ यहाँ पे चेक कर सकते हैं। ERC twenty tokens check करना चाहें तो यहाँ पे पूरा डेटा आपको दिखाएगा कि इतने टाइम पहले इतनी इतनी ट्रांजेक्शन्स यहाँ पे हुई हुई है। तो यहाँ से आप चेक कर सकते हैं, अपना ट्रैक पूरा रख सकते हैं, चीज़ों को चेक कर सकते हैं। कनेक्टेड साइट्स के ऊपर दिखाएगा कि ये आपका जो पर्टिकुलर वॉलेट है ये कौन सी साइट से ऑलरेडी कनेक्टेड है। आप इसी वॉलेट को डिसेंट्रलाइज एप्लीकेशन के अंदर यूज़ कर सकते हैं, डिसेंट्रलाइज एक्सचेंजेस के अंदर यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि वन इंच, यूनिस्वैप या बाकी इतने एक्सचेंजेस मिलते हैं जहां पे आप इसको यूज़ कर सकते हैं। अब काफ़ी लोगों को ये मिसकंसेप्शन है कि जो metamask है वो सिर्फ E R C twenty tokens को सपोर्ट करता है, बट ऐसा नहीं है। यहाँ पे आप दूसरी ब्लॉकचेन्स भी ऐड कर सकते हो। ऐड नेटवर्क के ऊपर क्लिक करोगे तो आपको ऑप्शंस मिलेगा कि आप दूसरी ब्लॉकचेन्स भी ऐड कर सको। अब आप इनका अगर डेटा देखना चाहते हो तो आपको सर्च करना है गूगल के ऊपर कि binance metamask, इससे आपको binance का metamask का डेटा मिल जाएगा और आप उसको अगर वहां पे फिल करते हैं तो आप binance की ब्लॉकचेन को भी इससे इंटीग्रेट कर देंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं डेटा पूरा का पूरा दिया हुआ है, मेननेट का डेटा। जैसे जैसे अगर हम ये फिल कर देते हैं तो वहाँ पे हमारी Bep20 की जो वॉलेट है वो भी इंटीग्रेट हो जाएगा। अभी मैं आपको लाइव binance की ब्लॉकचेन भी इसके साथ इंटीग्रेट करके दिखा देता हूँ ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना आए। मैंने आपको दिखा दिया कि कैसे आपको गूगल के अंदर सर्च करना है। अब मैं वन बाय वन दूसरी स्क्रीन के ऊपर रख के इसको ऐड कर देता हूँ सभी डेटा को। सबसे पहले अगर हमें नेटवर्क नेम ऐड करना है तो यहाँ पे आपको binance स्मार्ट चेन करना है। देन सेकंड नंबर पे सो, जैसे ही हमने पूरा डेटा फिल किया, अब हम यहाँ पे सेव करते हैं तो यहाँ पे हमारी Bep20 यानी कि binance स्मार्ट चेन भी ऐड हो जाएगा। आप देख सकते हैं मेरे इस वॉलेट के ऊपर 26 BNB भी दिखा रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं 26 BNB। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरी इथीरियम की ब्लॉकचेन भी है और यहाँ पे मेरी binance की ब्लॉकचेन भी है। और अगर आप चाहें तो यहाँ पे पॉलीगन या दूसरी ब्लॉकचेन्स भी ऐड कर सकते हैं एंड सभी टाइप की ब्लॉकचेन्स को आप metamask के थ्रू यूज़ कर सकते हैं। एंड साथ में फिर से ऐड कर देता हूँ कि अगर आपने ट्रस्ट वॉलेट के ऊपर अकाउंट बनाया हुआ है तो वो भी आप यहाँ पे इंपोर्ट कर सकते हैं, क्योंकि ये जो मैंने यहाँ पे वॉलेट इंपोर्ट किया है ये मैंने ट्रस्ट वॉलेट के ऊपर ही क्रिएट किया था। और यहाँ पे अगर आप स्मार्ट चेन के ऊपर देखना चाहते हैं क्या-क्या डेटा है तो आप सीधा यहाँ से कनेक्ट कर सकते हैं व्यू ऑन एक्सप्लोरर। अभी आपको BSC scan पे ले जाएगा।
एंड दिखाएगा कि क्या क्या टोकन आपके पास रखे हुए हैं। बीएनबी की वैल्यू टेन थाउजेंड डॉलर है एंड यहाँ पे आपको बाकी टोकन दिखाएगा कि आपके पास कौन कौन से टोकन रखे हुए हैं। आई होप आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। अगर आप और tokens भी इंपोर्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पे कर सकते हैं। जैसे कि हम इथीरियम की ब्लॉकचेन के ऊपर वापस शिफ्ट करते हैं और आप यहाँ पे इंपोर्ट करना चाहते हैं कोई टोकन तो आप इस तरीके से भी कर सकते हैं। अगर आपके पास कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस है, सपोज कीजिए यूनिस्वैप का कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस हम यहाँ से कॉपी कर लेते हैं। सब डेटा आपको सभी कॉइन्स का CoinMarketCap के ऊपर मिल जाएगा। CoinMarketCap dot com website को आप विजिट कर सकते हैं एंड यहाँ पे हम पेस्ट कर देते हैं तो आप देख सकते हैं कि यूनिस्वैप भी हमारा एज ए टोकन यहाँ पे ऐड हो गया। तो ऐसे आप कितने भी टोकन ऐड कर सकते हैं यहाँ पे। एंड ये काफ़ी यूजफुल है metamask का वॉलेट, क्योंकि ये Decentralized wallet है और इसमें आपकी कीज़ आपके पास ही रहती है, यानी कि आपके वॉलेट पे पूरा कंट्रोल आपका है। सो आई होप आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रही होगी। हम आने वाले टाइम में आपके लिए और वीडियोस लेके आएंगे जहां पे हम metamask को डिफरेंट डैप्स के साथ, डिफरेंट Decentralized एक्सचेंज के साथ आपको यूज़ करना सिखाएंगे। अगर आप हमारे चैनल पे न्यू है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thanks for watching this video. I will see you in the next.